राइट दोस्तों, तो हम लोग चार्ट पे आ गए हैं और अभी हम चार्ट पर ये देखने वाले हैं कि पिवोट पॉइंट्स, Resistance और Support किस प्रकार से मार्केट में अपना रोल निभाते हैं। ठीक है, जैसे हमने जितना भी सुना इसके पहले, मैं चाहता हूं कि आप उसको ध्यान से एक दो बार देखें, उसको उसके नोट्स बनाइए और उसके बाद में आप चार्ट पे देखिए। आप डायरेक्टली थियरी समझे बिना चार्ट में घुसेंगे तो मैं बताता हूं आप जो फायदा उठा सकते हैं किसी भी थियरी का या किसी भी टूल का, उसमें काफी घटौती हो जाएगी, काफी आप कम उसका फायदा उठा सकते हैं जब तक कि आप उसके पीछे के थियरी को ना समझें, जब तक कि आप उसके पीछे के लॉजिक को नहीं समझेंगे, तब तक आप एक्चुअली मार्केट के डायनामिक्स को, मार्केट के चाल चलन को नहीं समझ पाएंगे, उसके मूवमेंट्स को नहीं समझ पाएंगे। तो मैं चाहता हूं कि आप एक बार उन्हें देखिए। ठीक है, अभी आप चार्ट इसको, इसको ध्यान से देखिए। हमने यूरो यूएसडी का एक घंटे का चार्ट लिया हुआ है। ठीक है, अभी हमने एक घंटे का चार्ट लिया हुआ है। ये जो चार्ट है हमारा, ये देखिए, ये हमारा चार्ट जो है, तो हमारा ये जो चार्ट है यूरो यूएसडी वाले पैर पर एक घंटे के टाइम फ्रेम पर लगा हुआ है। और हम देखेंगे कि एक दिन में कैसे पिवोट पॉइंट जो है वो कैसे मार्केट के प्राइस मूवमेंट्स को, मार्केट की जो चाल को कैसे वो प्रभावित करते हैं, किस प्रकार से मार्केट का दृष्टिकोण, ट्रेडर्स का किस प्रकार से मेंटालिटी चेंज हो जाता है इन Support और Resistance लेवल पे या पिवोट पॉइंट्स पे प्राइस आते ही, उस पर ध्यान दीजिएगा। आप एकदम ध्यान से देखिएगा। मैं पूरा आपको एक महीना लेके जाऊंगा पिवोट पॉइंट्स के लॉजिक को समझाते हुए। मैं चाहूंगा कि आप कम से कम दो साल के डेटा पर करें और कम से कम दस पैर पर करें, तब जाके आपके दिमाग में बैठ जाएगा। नेक्स्ट टाइम आप देखोगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि यार मार्केट देखो यहां से यहां जाने वाला है, यहां से यहां कूदने वाला है। ठीक है, ग्रेट। अभी देखिए, आप ध्यान से देखिए, ये जो वाइट लाइन है, ये हर, ये वाइट, ये जो है ना नया दिन शुरू होता है और ये उस दिन का ये पिवोट पॉइंट है। ठीक है, तो ये जो वाइट लाइन है, ये white line basically pivot point है। देखिए उसमें लिखा हुआ है कि वो पिवोट पॉइंट है। ठीक है, पीपी डेली का पिवोट पॉइंट है वो। और ये जो रेड लाइन है, पिवोट पॉइंट के ऊपर आपको तीन रेड लाइंस मिलेगी और पिवोट पॉइंट के नीचे आपको तीन ग्रीन लाइंस इस तरह से मिलेंगे, डॉटेड लाइंस। ठीक है, हर एक दिन का। अच्छा, तो ये जो ग्रीन लाइंस हैं इसको हम Support कहते हैं। एस वन, देखिए यहाँ पर उसमें लिखा है ना डेली में एस डेली, लास्ट में देखिए पिवोट पॉइंट डेली और नीचे लिखा हुआ है एस वन मतलब Support 1। तो ये Support है, ये एक ऐसा लेवल है जहां पर मार्केट अगर गिरेगा तो Support उसको Support देगा, उसको सहारा देगा, उसको कांधा देगा, उसको नीचे नहीं गिरने देगा। मानिए वो जैसे हमने आ, वो एक एग्जाम्पल लिया था जो फिबोनाची का एग्जाम्पल अपने बेसिक्स में आपने देखा होगा, कैसे कि बॉल गिरता है तो हमने कहा था कि जो Support देता है वहां से मार्केट को वो उछालता है। क्यों उछालता है? क्योंकि Support के पास काफी लोगों के बाइंग ऑर्डर्स होते हैं।
काफी लोग वहां पे स्टॉप लॉसेस लगाते हैं जो जिस जिसने सेल किया होता है, और काफी लोग वहां से ऑर्डर, नए ऑर्डर्स चालू करते हैं। उसकी वजह से Support हमेशा क्या करता है कि मार्केट को एक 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 मोमेंटम को कम करता है। वहां पर बहुत सारे नए ऑर्डर्स खुलते हैं और बहुत सारे पुराने ऑर्डर्स क्लोज होते हैं इस लेवल पर। इसकी वजह से आपको Support पर हमेशा मार्केट, अगर मार्केट ऊपर से आकर Support की तरफ आएगा तो मार्केट मार्केट जो है Support से ऊपर की तरफ उछलेगा। अगर मार्केट नीचे से ऊपर की तरफ किसी भी लाइन पे जाएगा तो वो लाइन जो है उसके लिए Resistance बन जाती है, फिर वो Support ही क्यों ना हो। अगर मार्केट नीचे से इस लेवल पे आएगी तो यहां पर मार्केट, काफी लोगों ने यहां से Take profit लेना चालू कर दिया होगा, कितने लोगों ने स्टॉप लॉसेस रखना शुरू कर दिया होगा, तो नए ऑर्डर्स एंटर होंगे और पुराने ऑर्डर्स एग्जिट होंगे। इसकी वजह से क्या होगा कि यहां पर अवरोध बन जाएगा। अगर मार्केट नीचे से किसी भी लाइन पर आता है तो मार्केट को ऊपर जाने में तकलीफ होगी, ऊपर से आता है तो उसको नीचे जाने में तकलीफ होगी। ये जो लाइन है एक लक्ष्मण रेखा की तरह है और यहाँ पर नए ऑर्डर्स निकलते हैं। ठीक है, अच्छा बेसिक्स वापस ध्यान से सुनिए। ये व्हाइट लाइन जो है वो पिवोट पॉइंट्स है। ठीक है, ये पिवोट पॉइंट क्या है? कल का हाई, मतलब ये समझिए ये इसके पहले दिन का है, तो हम कहेंगे ये कल का हाई ये था। अगर समझिए आज इस दिन का जो पिवोट पॉइंट है, ये दो व्हाइट लाइन के बीच में एक नया दिन है। ठीक है, तो ये जो पिवोट पॉइंट है ये है बेसिकली अप्रैल महीने की 30 तारीख का। तो ये 30 तारीख का अगर पिवोट पॉइंट है तो वो 29 तारीख के हाई, ये जो पॉइंट है उसको प्लस करेंगे उसके लो, जो कि ये पॉइंट है, मतलब ये जो प्राइस है, इसका जो प्राइस है ये है 1.3032, इसको प्लस करेंगे आप इसके हाईएस्ट पॉइंट के साथ जो है 1.3088, प्लस उसका जो क्लोजिंग प्राइस था, इसका क्लोजिंग प्राइस ये रहा, तो ये जो है ये क्लोज 1.3096, ये क्लोज, ये हाई और ये लो, इन तीनों को जब हम प्लस करेंगे और उसका एवरेज निकालेंगे तो कहीं पे ये लाइन मिलेगा, ये जो हमारा पिवोट पॉइंट है। ठीक है, अब मार्केट का सिंपल कहना है, Technical Analysis का एक अजम्पशन है, एक आ, क्या बोलते हैं, धारणा है कि यहां से मार्केट हमेशा उस दिन का पूरा मार्केट इसी पे निर्भर करेगा और इसी के आजू बाजू में दौड़ेगा। इस लेवल पर लोग एक्साइटेड होंगे, नए ऑर्डर्स खुलेंगे और नए पुराने ऑर्डर्स बंद होंगे। ठीक है, तो अब हम इसको देखते हैं। तो आप समझ गए, ये हमारा पिवोट पॉइंट है, इसको देखिए पीपी, ये पिवोट पॉइंट है, ये हमारा पहला Resistance है, जो पिवोट के ऊपर होता है उसको हम बोलते हैं अवरोध, Resistance. ये पहला Resistance है, ये हमारा दूसरा Resistance है, ये हमारा पहला Support है, ये हमारा दूसरा Support है, और उसके नीचे तीसरा Support होगा और ऊपर हमारा होगा तीसरा Resistance. ठीक है, तो तीन Resistance ऊपर की तरफ, तीन सपोर्ट्स नीचे की तरफ। तो हम क्या करते हैं, ये जो संडे है यहां से लेते हैं और पूरा हमारा एक महीने का पूरा तीस दिन को हम ध्यान से देखते हैं कि मार्केट ने कैसे नाटक किया। ये डेली इस दोनों व्हाइट लाइन के बीच में आपको पहले से ये ये levels मिल जाएंगे, हम उस पर निर्भर करके हम हमारे कंक्लूजन्स को दिखाएंगे, देखेंगे, स्टडी करेंगे। मैं आपसे एक ही अनुरोध करूंगा कि आप जब भी कोई भी टूल को समझने की कोशिश करें तो उसको अकेले समझना चाहिए। ये कैसा होता है कि एक रस्सी जैसा होता है, अब चार रस्सी साथ में डालकर अगर आप कभी किसी गाड़ी को खींचने की कोशिश करेंगे, आपको समझ में नहीं आएगा कि इसमें वीक कौन सा है, उसमें कौन सा स्ट्रांग है। तो हमें पहले हर सिस्टम के, हर इंडिकेटर्स के और हर स्ट्रेटजी के उसके खुद के सिस्टम, उसके स्ट्रेंथ को समझने के लिए हमें उसको अकेला इस्तेमाल करना चाहिए। इसको आप ध्यान से एक बार समझ लेंगे तो आपका कोई भी सिस्टम होगा उसमें चार चांद लग जाएगा। पिवोट जो है उसके जैसा मेरे ख्याल से Support Resistance के जैसा कोई आ, मुझे तो बहुत पसंद है, बहुत ही बढ़िया एक आइडिया देता है। एकदम अंधेरे में रहता है मार्केट तो कहां से कहां भागने वाला पता नहीं रहता, लेकिन ये जो लाइंस हैं आप देखेंगे पूरे एक महीने का हम डेटा देखेंगे, आप आप बिल्कुल चौंक जाएंगे कि मार्केट ऐसा कैसा कर सकता है, कि जैसे पत्थर की लकीर की तरह कैसे जा सकता है। ठीक है, चलो देखिए, तो सिंपल है, एक सिंपल पहला थंब रूल लॉजिक मैं आपको बताता हूं, एकदम सिंपल लॉजिक, लॉजिक नंबर वन। ये किसी भी लाइन में, भले वो पिवोट लाइन हो, Resistance लाइन हो या Support लाइन हो, रूल नंबर वन ये कहता है अगर मार्केट नीचे से उसकी तरफ आएगा तो वो लाइन उसको अवरोध बनकर रोकेगा ऊपर जाने से, ऊपर से आएगा तो उसको Support बनकर रोकेगा नीचे जाने से। इन शॉर्ट, कोई भी लाइन अगर मार्केट ऊपर से आता है तो भी रोकेगा उसको नीचे जाने से, नीचे से आता है तो भी उसको रोकेगा ऊपर जाने से। पिवोट के ऊपर के लाइंस को हम Resistance कहते हैं, अवरोध कहते हैं। पिवोट के नीचे के लाइन को हम Support की रेखाएं कहते हैं, या आप बोलेंगे कि सहारा सहारा देता है मार्केट को उसके नीचे जाने के रोकने के लिए। ठीक है, ये क्यों होता है वो लॉजिक भी हमने देखा। ये इसलिए होता है क्योंकि पूरा जो मार्केट है यहाँ पर ही STop Loss, Take Profit और काफी नए ऑर्डर्स को शुरू करता है, तो उसकी वजह से यहाँ पर हमेशा हलचल रहती है। चलिए, 29 तारीख अप्रैल महीना 2013, ठीक है, मार्केट शुरू हुआ यहां से, ये पहला कैंडल है, सोमवार के दिन मार्केट शुरू हुआ यहां पर और मार्केट भागा सबसे पहले ऊपर। अब ये देखिए पिवोट यहां पर है, पिवोट नीचे है। अब पिवोट जो है, पिवोट के ऊपर मार्केट खुला तो मार्केट सीधा पहले पहुंचता है, कोशिश करता है इस पर्टिकुलर अवरोध को टालने की, लेकिन वो टलता नहीं, उसको तोड़ नहीं पाता। एक दो तीन चार पांच घंटा, ये एक एक घंटे का कैंडल है, पांच घंटा यहीं पे अटका है, इसके ऊपर मार्केट को ये जाने नहीं देता। छठे घंटे में मार्केट के ऊपर जाके ये क्लोज हुआ, ठीक है, और सातवें घंटे में ये पहला अवरोध क्रॉस किया, हम कहेंगे कि पहला Resistance क्रॉस किया। वहां से मार्केट भागा ऊपर और उसने एक झटके में दूसरा Resistance भी उसने क्रॉस कर दिया। दिख रहा है आपको?
ये देखिए उसने दूसरा Resistance भी उसने क्रॉस कर दिया, दूसरा Resistance क्रॉस करके ऊपर गया। अब अचानक मार्केट में स्टीम नहीं। अब लोगों ने सोचा मंडे का मॉर्निंग है क्या यार, ये पहला तीन चार घंटे में पहला Resistance भी टूट गया और दूसरा Resistance भी टूट गया, अब मार्केट में दम नहीं, तो उसके ऊपर खरीदार नहीं मिले। तो एक घंटा ये देखिए मार्केट वापस रिवर्स मारा, कहां तक मारा उसने? एग्जैक्टली उसने Support तक मारा। देखिए ये इसको, ओ, इसका Resistance है, सॉरी Resistance तक मारा, जो कि Resistance अभी ऊपर से आ रहा है इसीलिए वो Support बन चुका है। ये एक नीचे गया, उसके बाद में देखिए एक दो तीन चार, चार घंटे तक मार्केट जो है इसके ऊपर Support लेता रहा, मार्केट इसके ऊपर Support लेता रहा, इसने उसको सहारा दिया, इस लाइन ने उसको नीचे नहीं आने दिया। ख्याल आया आपको? तो Resistance ने उसको Support दिया, इस लाइन ने उसको Support दिया। पांचवें घंटे पर मार्केट अचानक सोचता है कि चलो अब मुझे ऊपर जाना, तो सीधा भागता है। कहां तक भागता है? वो भागता है Resistance थ्री पर। देखिए आप, वहां पे लगते ही इमीडिएटली लोगों में डर आ जाता है। लोग कहते हैं कि यार एक ही दिन में मार्केट ने तीन Resistance को तोड़ दिया, चलो भागो यहां से, निकलो। और लोग वहां से निकलते हैं, दे धनाधन जितने भी प्रॉफिट में थे वो सभी यहां से एग्जिट कर लेते हैं, जितने भी लॉस में थे उनका STop Loss यहाँ पे ट्रिगर हो जाता है। इतने ज्यादा वॉल्यूम में यहाँ पे मार्केट में नए ऑर्डर्स या पुराने ऑर्डर्स ट्रिगर हो रहे हैं और नए ऑर्डर्स शुरू होते होंगे सेल के, कि यहाँ पर अचानक एक ही झटके में मार्केट ऊपर से नीचे गिरता है, क्योंकि काफी तादाद में यहाँ पर एक्टिविटी हुई थी। यहाँ पे लोगों को डर लगा कि क्या है यार, ये तो पहला Resistance भी तोड़ दिया, दूसरा भी तोड़ दिया, तीसरा भी तोड़ दिया, और, और वो भी मंडे के दिन। तो लोग वहां से अब, अब कोई भी बाई करने के आतुरता में नहीं है। यहां से मार्केट को रिजेक्ट हुआ, सीधा मार्केट नीचे गिरा। कहां तक गिरा? ये देखिए Resistance टू तक। इसने उसको सहारा दिया। यहां पर वापिस वो आता है, दूसरी बार इसको तोड़ने की कोशिश करता है, नहीं। तीसरे घंटे में वो वापिस भागता है, तोड़ने की कोशिश करता है, लेकिन यहां से जैसे कि पहले लोगों का एक्सपीरियंस था, वापिस लोगों ने यहां से सेल किया, वापिस गिरता है मार्केट वहीं से। देखिए वापिस कहां पे गिरता है मार्केट, वापिस देखिए वहीं पे, कहां तक? इसी लाइन तक, आर टू तक, Resistance टू तक यहां पर गिरता है, फिर वापस निकलता है और उसके बाद में डे एंड हो जाता है। ये जो है ना, ये रात के साढ़े दस बजे के बाद होता है। जब यूके मार्केट का साढ़े दस बज जाता है उसके बाद में मार्केट इसी प्रकार से रहता है, क्योंकि उसके बाद इतना दम नहीं रहता मार्केट में। तो रात को साढ़े दस बजे के बाद इतना हमें ट्रेड नहीं करना चाहिए। अच्छे से ध्यान से देखिए, मार्केट पहले घुसा, पांच घंटे तक उसने इस लेवल तक को स्ट्रगल किया, क्रॉस करने के बाद झटके में उसने दूसरे को भी क्रॉस किया, उसके बाद में एक दो तीन चार, चार घंटे तक इस लेवल पर Support लिया, पांचवें घंटे में भागा और एग्जैक्टली उस लाइन पर। ये सारी लाइनें हैं ना, जब आप मार्केट में आओगे उसके पहले बन जाएगी, ठीक है।
और आते ही ये ये लाइन आपको सुबह जब ये नया दिन शुरू होगा तभी आपको ये लाइंस बन जाएंगी। और ये सीधा जाकर तीसरी बार लगा और वहां से गिरकर ये देखिए वापस इसी लेवल पर। आप सोचकर देखिए, इस दिन का अगर आप एक्टिविटी लेंगे तो पहला एक्टिविटी इस लेवल के आजू बाजू था, दूसरा एक्टिविटी इस लेवल के आजू बाजू रहा। ये देखिए एक, ये देखिए एक दो तीन चार पांच, पांच घंटा इसके साथ स्ट्रगल किया। फिर एक दो तीन चार पांच छह सात, ऑलमोस्ट सात घंटा इस लेवल पर स्ट्रगल किया। और उसके बाद में ये एक और उसके बाद में ए, ए, ये एक दो तीन चार, चार घंटे तक इस लेवल के साथ उसने स्ट्रगल किया। अब देखिए और कोई levels नहीं है, मार्केट सीधा घुसता है। इस लेवल को कितना ध्यान से अब देखिएगा, इस लेवल को कितना मार्केट रिस्पेक्ट करता है। उसको टच किया, सीधा नीचे घुस गया, नीचे आया, इसी लेवल पे पड़ा हुआ है। वापस मार्केट ने उसको टच किया, वहां पर नहीं जाने दिया, लोगों ने यहां से वापस भारी मात्रा में सेल चालू कर दिया और वापस मार्केट नीचे आया। नीचे कहां तक आया? यहां तक, क्योंकि यहां पर वापस लोग खरीदने चालू हो गए। ख्याल आया आपको? राइट। फिर आगे देखिए क्या होता है। दूसरा दिन, अब दूसरा दिन शुरू होता है, ठीक है। अब दूसरा दिन शुरू होता है, दूसरा दिन शुरू होता है। दूसरे दिन पहले ही मार्केट यहां पर खुलता है पिवोट के ऊपर, दो घंटे में पिवोट के नीचे आ जाता है मार्केट, ठीक है। पिवोट के नीचे आते ही मार्केट नीचे गिरता है। लेकिन अभी देखिए वापस मार्केट यहाँ पे स्ट्रगल कर रहा है इस लाइन पर। अब आप देखिए एक घंटा, दो घंटा, तीन घंटा, चार घंटा, पांच घंटा, छह घंटा, छह घंटे तक मार्केट लगातार इस लेवल को ऊपर तोड़ने की कोशिश कर रहा है, लेकिन तोड़ नहीं पा रहा है। आप सोचकर देखिए, और कोई levels नहीं है। छह घंटे तक मार्केट, इतना बड़ा मार्केट जो अरबों खरबों रुपए का जो मार्केट है, बिलियंस ऑफ डॉलर्स का जो मार्केट है, वो सब मिलकर छह घंटे तक यहां पर इस पर्टिकुलर लेवल को तोड़ नहीं पा रहे हैं। ये देखिए, एक ने स्ट्रगल किया, दूसरा लगे तोड़ने की कोशिश कर रहा है, तीसरा आया, ये यहां पर इसको Support मिल गया, इन दोनों को यहां पर ऑलमोस्ट इसके थोड़े पहले Support मिल गया, ये भाग गए। लेकिन अब, अब भाग गए तो कहां गए? इसके अंदर ही रह रहे हैं। एक दो तीन चार पांच छह, छह घंटे तक मार्केट इसके अंदर, सात घंटे तक ऑलमोस्ट मार्केट इस पिवोट लेवल को देखिए, पिवोट लेवल उसको कैसे दबा के रख रहा है वो देखिए कि प्राइस इसके ऊपर आ ही नहीं सकता। जब भी प्राइस उसके पास आता है वहां से लोग सेल कर देते हैं, नीचे चला जाता है, वापस प्राइस वापस सेल कर देते हैं। उसके बाद क्या होता है, अचानक कोई न्यूज आती है, ये देखिए न्यूज आया, सन सन सन, सीधा जाके वो पहला, ये देखिए यहां पर तोड़ता है, वो यहां पर नहीं अटकता है, यहां पर नहीं अटकता, वो सीधा जाकर पहला लेवल क्रॉस करता है। दूसरा लेवल इसको वापस टच करता है और यहां पर वापस उसको Support मिलता है, दूसरा ऊपर क्लोज कर देता है, ठीक है। ये दूसरा अभी अपना दूसरा Resistance जो है वो भी टूटा, टूटने के बाद वो वापस Resistance लेवल पर Support लेता है। फिर देखिए एक दो तीन चार पांच छह, उसके बाद में जितने भी घंटे हैं वो Resistance लेवल टू पर ही पूरा पूरा अपना Support ले रहे हैं। देखिए पूरा मार्केट इसी लाइन के इर्द गिर्द पड़ा हुआ। तीसरा दिन।
अभी अप्रैल मई पहली तारीख, मई पहली तारीख होती है, मार्केट खुलता है यहाँ पर, मार्केट सीधा भागता है, कहाँ तक भागता है? सीधा पहला उसका उड़ान रहता है सीधा Resistance 1 तक। Resistance 1 पर जाकर पूरा अटकता है। ये देखिए यहाँ से मार्केट भाग रहा है, उसकी पूरी चाल यहाँ तक जाके अटक जाती है। दूसरा वाला बनता है वो यहाँ पर अटकता है, नीचे क्लोज होता है, Resistance 1 उसको ऊपर ज्यादा देर रहने नहीं देता है, वापस उसको नीचे घुसाता है। ये मई 1 तारीख खत्म हो गई। अच्छा, यहाँ पर 1 तारीख खत्म हो जाती है। ये देखिए अल्टीमेटली इसके नीचे ही रहता है, मार्केट कोशिश कर रहा है। उसके बाद क्या होता है, उसके बाद हम लोग मई 2 तारीख को आते हैं। मई 2 तारीख के दिन क्या होता है, मार्केट को देखिए, मार्केट यहाँ पर खुलता है, पहले वो ऊपर नहीं जा पा रहा है, उसमें दम नहीं है, मार्केट सीधा गिरता है। कहाँ तक गिरता है? एग्जैक्टली पिवोट तक गिरता है। देखिए पिवोट के नीचे आ ही नहीं रहा है, मार्केट सीधा वापस आता है पिवोट पे, पिवोट सॉरी Support पे, सॉरी पिवोट यहाँ पे है, ऊपर तक जा नहीं पाता है, सीधा यहाँ पर आके Support पर लगता है। Support पर लगकर उसको Support मिलता है तो सीधा भागता है, Support उसको उछालता है। देखिए मार्केट को यहाँ से लेकर यहाँ तक उसने उछाला, कहाँ तक पहुँचा वो? एग्जैक्टली पिवोट तक पहुँचा। उसके ऊपर उसने सर मारा लेकिन, लेकिन उसको क्लोज नहीं करने दिया, पिवोट के नीचे क्लोज हुआ। दूसरा वाला भी पिवोट के नीचे क्लोज हुआ, ऊपर जाने की कोशिश की उसने, नहीं हो पाया। जब पिवोट ने उसको रिजेक्ट किया, लोगों को जब लगा कि यार ये पिवोट ने रिजेक्ट किया, भारी मात्रा में लोगों ने यहाँ से सेल चालू कर दिया। सेल चालू किया, सीधा टूटा। कोई न्यूज आया होगा उस दिन, सीधा टूटा। जब उन्होंने देखा कि पिवोट ने रिजेक्ट किया है तो और भारी मात्रा में लोगों ने सेल किया, वहाँ से सीधा गिरा। देखिए पहला उसने Support तोड़ा, दूसरा Support तोड़ा और सीधा आके एक जगह अटका, वो है तीसरे Support पे सीधा अटका। उसके बाद देखिए ये भी Support पे अटका, ये भी उसके ऊपर क्लोज कर रहा है, ये भी उसके ऊपर कर रहा है, ये भी उसके ऊपर। ये, ये सोच कर देखिए आप, 1 2 3 4 5, भले इतना बड़ा न्यूज आता है लेकिन फिर भी उसको एस थ्री ने संभाल लिया। उसी लाइन के इर्द गिर्द मार्केट पड़ा हुआ है। ये 2 तारीख हुई, ठीक है। उसके बाद में इसी लाइन पे पड़े रहा मार्केट और फिर दूसरा दिन वापस शुरू होता है। ये देखिए मई 3 तारीख को मार्केट उछला, मार्केट में दम आया, मोमेंटम आया, लोग ऑप्टिमिस्टिक है, बाई करने में लगे हुए हैं। सीधा उन्होंने बाई किया, कहाँ तक किया? पिवोट तक। ये देखिए एग्जैक्टली उसी लाइन तक अटका रहा, ये अटका रहा, उसके ऊपर कोशिश किया लेकिन अल्टीमेटली उसके नीचे नहीं आया, इसने उसको संभाल लिया, वापिस आया, वापिस टेस्ट किया, पिवोट के नीचे गया। हम देखते हैं उसको थोड़ा Support, पिवोट के नीचे गया, यहाँ पे रहा, वापिस ऊपर आया। उस दिन एकदम चौपी रहा। ये कुछ दिन ऐसे होते हैं जहाँ पर बहुत चौपी रहता है, एक न्यूज आता है या कुछ आता है और अचानक मार्केट उसी लेवल पे पड़ा रहता है, एक बड़ा कैंडल इधर एक बड़ा कैंडल उधर बनाया रहता है। लेकिन इन दो कैंडल को एक ने नीचे क्लोज किया, इसने वापस लाके पिवोट के ऊपर क्लोज कर दिया। अगर आप इस एक कैंडल को भूल जाएँ तो ये देखिए पिवोट के ऊपर आने के बाद मार्केट ने पूरा पूरा दिन 1 2 3 4 5 6 सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, बारह घंटे तक इसी लेवल पर मार्केट पड़ा रहा। ये देखिए, इसने टेस्ट किया, यहीं पे पड़ा रहा, यहीं पे पड़ा रहा, इधर ही लगा रहा, ये वापस यहीं पे पड़ा रहा, इसको एक को छोड़ दीजिए जो नीचे गया, ये वापस इधर ऊपर आ गया, ये वापस इधर ही आया और पिवोट के इर्द गिर्द इसने पूरा दिन निकाला। ये तीन तारीख है। फिर अपना सैटरडे संडे हो जाता है। अच्छा, सैटरडे संडे क्या होता है, मार्केट खुला, ठीक है, मंडे को खुला मार्केट और सीधा नीचे, ये देखिए पिवोट के ऊपर है मार्केट, पिवोट के ऊपर है, दम नहीं है मार्केट में, मोमेंटम नहीं है, गिरा मार्केट, कहां तक गिरा, यहाँ पे पिवोट ने संभाला, वापस पिवोट के नीचे। ये देखिए, आप, आप, आप सोच कर देखिए सर कि ये जो लाइन है ये कितना पावरफुल और कितना रिस्पेक्टेड लाइन होने चाहिए ये, कि मार्केट एक दो तीन चार पांच छह सात आठ घंटे तक एक ही लेवल पर पड़ा रहता है। समझिए मार्केट कितना कॉशियस हो जाता होगा, या मार्केट, या तो लोग सोचते होंगे, या तो कुछ लोग सोचते होंगे, जो बायर होंगे ना वो सोचते होंगे कि यार इसको ऊपर कंफर्टेबली क्लोज करने दे फिर हम बाय करेंगे। सेलर सोचते होंगे कि इसको नीचे कंफर्टेबली क्लोज करने दे फिर हम सेल करेंगे। फिर वो गिरा, लेकिन कहां तक गिरा, ऑलमोस्ट Support के लेवल तक गिरा, वहां से उसको Support मिल गया पूरा। मंडे यूजुअली ऐसा ही रहता है, आपको उतना मोमेंटम नहीं रहता, क्योंकि यूके वाले सोचते हैं कि यूएस वाला मार्केट को मूवमेंट करेगा, यूएस वाला सोचता है कि यूके वाला मार्केट को मूव करेगा, उसकी वजह से दोनों एक दूसरे को देख के वेट करते रहते हैं, कुछ होता नहीं है। अब ट्यूसडे शुरू हुआ, ठीक है, ट्यूसडे सीधा मार्केट नीचे खुला, मार्केट नीचे खुला, पिवोट के नीचे खुला, मार्केट नीचे खुला पिवोट के, तो मार्केट क्या कर रहा है देखिए, ऊपर जा रहा है, उसको टच करने किया उसने पिवोट को, नीचे क्लोज हुआ, दूसरा जाके टच किया, नीचे क्लोज हुआ, तीसरा जाके टच किया, नीचे क्लोज हुआ, बाकी दोनों इधर नीचे उसके एग्जैक्टली बाजू में पड़े हैं। सोच कर देखिए सर, ये देखिए आप लोग ध्यान दीजिए आप और, और उसको समझने की कोशिश कीजिए। नौ नौ घंटे तक एक ही लाइन पे मार्केट पड़ा रहता है। ये देखिए, इस एक कैंडल को छोड़ दोगे तो पूरा दिन एक ही लाइन के आजू बाजू में पड़ा हुआ है। ये देखिए पूरे लाइन कितना रिस्पेक्ट करता है। देखिए आप, आप ऐसा क्या है कि ये इस levels को रिस्पेक्ट करता है, ऐसा क्या है कि पिवोट और Support और Resistance को मार्केट इतना रिस्पेक्ट करता है। मार्केट इन लेवल को इसलिए रिस्पेक्ट करता है क्योंकि मार्केट में जितने भी फॉलोअर्स हैं, जो ट्रेडर्स हैं, वो सब मिलकर इन लाइंस को देखते हैं। बैंक्स वाले हों या एफ आई आईज हो, जो भी हो, वो सब इसको रिस्पेक्ट करते हैं। इसी की वजह से ये मार्केट रिस्पेक्ट करता है उसको। ये देखिए मार्केट ने क्या किया, चार तारीख को ऊपर खुला, नीचे खुला पिवोट के, उसने टेस्ट किया एक दो तीन चार पांच छह घंटे तक। फिर मार्केट भागा ऊपर की तरफ। कहां तक भागा सर? एग्जैक्टली Resistance तक। आप सोच कर देखिए, अगर इसके ऊपर मार्केट की चाल चलती है तो कहां तक रहती है? Resistance तक। Resistance पर जाके क्या करता है मार्केट? वापिस सांस ले रहा है। वहां पर वापस लोगों ने बेचना शुरू कर दिया। लोगों ने कहा नहीं भाई ये तो बहुत बढ़िया प्राइस मिला है माल, आज आज निकल जाओ, आज इसके बाद इस मार्केट में रहने की कोई जरूरत नहीं है। लोगों ने मार्केट को वहां से बेचना चालू किया। अब देखिए इसको, इस लेवल ने सब, ये Resistance एक ने इसको संभाला, इसको संभाला, इसको आगे आने ही नहीं दिया। ये दूसरा टच किया और नीचे आ गया। अब ये तीन चार घंटे में लोगों को समझ में आ जाता, अभी आपको भी समझ में आ जाता होगा कि यार अब मार्केट में दम नहीं लगता है ऊपर जाने के लिए। फिर लोग क्या करते हैं, बेचना चालू कर देते हैं, छोड़ो यार ये अच्छा प्राइस है, बेचा, सीधा नीचे आया, पिवोट पे लगा रहा और इसके बाद पिवोट के नीचे क्लोज किया। ये देखिए एक दो तीन चार पाँच छह सात आठ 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 नौ नौ दस दस घंटे आप सोच सकते हैं एक ही लेवल के आजू बाजू में। सोच के देखिए एक पिप ऊपर नहीं दे रहे हैं। ये शाम जब एंड हो जाता है मार्केट यूके का, उसके बाद में मार्केट में साहब एक पिप ऊपर ले जाने का दम नहीं रहता। ये देखिए एग्जैक्टली पड़ा हुआ है, ये देखिए एग्जैक्टली। इन सबको आप देखिए, ध्यान दीजिए और सोचिए कि यार ऐसा तो क्या होता होगा इस levels में कि मार्केट इस तरह से 10-10 घंटे एक लाइन को, जैसे कि कोई लक्ष्मण रेखा खींच दी हो उस हिसाब से 10-10 घंटे एक ही लाइन को पकड़ के बैठा हुआ है। ये देखिए, ठीक है। अब ये सात तारीख हो गई हमारी।